Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं creamy tomato soup, जो बहुत ही बढ़िया होता है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है एक बार देख लेते हैं, क्योंकि अपने घर पर हम इसे आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सब चीज़ें मैं ले रही हूँ tomato soup बनाने के लिए। तो सबसे पहले ये देखिए, हमें चाहिए टमाटर। टमाटर को मैंने अच्छी तरह से धो कर साफ़ कर लिया है। साफ़ करके इसे मैंने बड़े बड़े पीसीस में काट लिया है। और साथ में चाहिए हमें बटर, और एक छोटा आलू लिया है मैंने, इसे भी मैंने टुकड़ों में काट लिया है। और दो छोटी गाजर ली हैं, इन्हें भी मैंने टुकड़ों में काट लिया है। और आधा बीट रूट हमें चाहिए सिर्फ कलर के लिए, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। और एक प्याज लिया है मैंने, उसे भी काट लिया है। और एक चाहिए हमें तेज पत्ता यानी बे लीफ, और थोड़ा सा चाहिए अदरक और लहसुन की छः सात कलियाँ। साथ में चाहिए हमें नमक, और एक चम्मच के करीब मैं ले रही हूँ चीनी। अब देर ना करते हुए गैस पे रखेंगे कुकर, और कुकर में डाल देते हैं बटर। बटर हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और मेल्ट होना शुरू हो चुका है, ये देखिए। अब हम डाल देंगे इसमें तेज पत्ता यानी कि बे लीफ। इसमें इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है सूप में। और साथ में डाल रही हूँ मैं लहसुन अदरक कटा हुआ। इसे एक बार चलाते हुए भून लेते हैं। इसका कच्चापन बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसमें। और साथ में ही डाल दूंगी मैं अब कटा हुआ प्याज। इसे भी हम चलाते हुए भून लेते हैं जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए, यानी कि इसमें से जो कच्चा फ्लेवर है इसका वो ख़त्म ना हो जाए। ये देखिए, कलर इसका चेंज हो चुका है लहसुन अदरक और प्याज का। अब हम डाल देते हैं इसमें कटे हुए टमाटर, और साथ में ही डाल रही हूँ मैं इसमें कटी हुई गाजर। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। और बीटरूट यानी कि चुकंदर, और कटे हुए आलू। आलू हमें ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, एक सिर्फ छोटा आलू ही हमें चाहिए होता है। आलू हम इसलिए डालते हैं ताकि सूप में अच्छी थिकनेस आ जाए। अब इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें पकाना होता है पहले। अब मैं डाल दूंगी इसमें नमक थोड़ा सा भून लेंगे इसको हम और साथ में ही डाल दूँगी मैं इसमें चीनी। एक बार फिर चला देते हैं इसे और कुकर को बंद करके कम से कम हमें इसे दो विसल लगवानी होती है। पहले हम डाल देंगे इसमें पानी। पानी हम इतना डालेंगे ताकि ये सारे टमाटर अच्छी तरह से उसमें डूब जाएं। और अगर हमें ज़रूरत बाद में पड़ेगी तो हम इसमें और पानी डाल सकते हैं, पर अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। अब इसकी लीड लगाकर हम इसे हाई फ्लेम पर कम से कम दो विसल आने देंगे और लो फ्लेम करके 10 से 12 मिनट तक इसे पकने देंगे। और जब तक ये हमारे टमाटर पकते हैं, हम ब्रेड के क्रोटोन्स तैयार कर लेते हैं। तो tomato soup में तो ब्रेड क्रोटोन्स बहुत ही बढ़िया लगते हैं, इसके बगैर तो सूप बिल्कुल अधूरा होता है। तो देर ना करते हुए पहले हम इसे कट कट कर लेते हैं। हम इसे शैलो फ्राई करने वाले हैं फ्रेंड्स। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं और आप इसके इसे तवे के ऊपर भी अच्छी तरह से सेक सकते हैं। जिस तरह से भी आप पसंद करते हैं आप इसे उसी तरह से बना सकते हैं। आप पीसीज अपने हिसाब से इसको रख सकते हैं, स्मॉल या बड़े। मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने किस तरह से कट किए हैं। ये देखिए, ये साइज़ मैंने इसका रखा है, मीडियम साइज़ ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और ना ही ज़्यादा छोटा है। तो इसी तरह से मैं बाकी सारे काट लेती हूँ। ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से सारे काट लिए हैं। अब हम इसे करेंगे शैलो फ्राई। ये देखिए, मैंने सभी को शैलो फ्राई कर लिया और कितना प्यारा कलर आया है। तो इसे तो रख देंगे हम अब साइड पर। और अब हम कुकर देख लेते हैं, बारह मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, इसकी स्टीम सारी निकाल देती हूँ पहले मैं। अब ओपन करके देख लेते हैं कि हमारे टमाटर पके हैं कि नहीं। टमाटर लगभग हमारे पक चुके हैं। आलू भी एक बार चेक कर लेते हैं। आलू भी अच्छी तरह से गल चुके हैं, बिल्कुल गल चुके हैं, यानी कि हमारी जो सब्जियां सारी हैं वो अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। तो इससे ज़्यादा हमें और नहीं पकाना है इसको। अब हम इसे कम से कम थोड़ी देर के लिए, यानी कि पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा कर लेते हैं। तो बाद में इसे हम ग्राइंड करेंगे।
ये देखिए थोड़ा ठंडा हो चुका है, ये मैं बे लीफ को निकाल देती हूँ क्योंकि ये हम ग्राइंड नहीं करेंगे। तो अब हम इसे निकाल दें। जिसमें जितना भी लिक्विड है उसे हम स्ट्रेनर की हेल्प से सारा छान लेते हैं और जो इसका थिक थिक पार्ट रह जाएगा तो उसे हम ग्राइंड करेंगे। तो हमें इजी हो जाएगा ग्राइंड करना। और इसे बिल गरम गरम तो बिल्कुल भी नहीं ग्राइंड करना चाहिए। तो इसमें मैं थोड़ा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। ये मैंने सारा डाल दिया इसमें अब। और आधा कप के करीब हम पानी इसमें और डालेंगे। तो इसे ये देखिए सारा ग्राइंड हो चुका है। बहुत बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे अच्छी तरह से छान लूँगी ताकि इसका सारा पल्प अच्छी तरह से छन जाए। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको छान लिया और ये जो टमाटर के बीज वगैरह हैं ये बाकी रह गए हैं, तो ये तो हमें नहीं चाहिए, इसे मैं कर दूँगी अब साइड पर। और ये देखिए कितना गाढ़ा सूप हमारा बनकर तैयार होने वाला है। तो अब इसे मैं रख दूँगी पैन में गैस के ऊपर। ये देखिए मैंने रख दिया है। तो इसे हम अब कम से कम सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। बहुत ही बढ़िया। इसमें थिकनेस देखिए, आलू के लिए, आलू जो मैंने इसमें डाला था उससे इस, इसमें थिकनेस बहुत बढ़िया आई है। तो हम इसमें कॉर्नफ्लावर तो बिल्कुल भी डालने वाले नहीं हैं। तो यह नमक मैं डाल देती हूँ इसमें थोड़ा सा, और और काली मिर्च वन फोर टीस्पून मिक्स कर देंगे। और इसे अब पकने देंगे कम से कम सात से आठ मिनट। अच्छे बॉयल आने चाहिए इसमें। देखिए कितने बढ़िया बॉयल आने शुरू हो चुके हैं इसमें। और इसे चलाते हुए थोड़ी देर और पकने देंगे क्योंकि अभी तो पाँच मिनट हुए हैं। और थिकनेस देखिए आप इसकी, बहुत बढ़िया सूप बनकर तैयार हो रहा है हमारा।
पूरे आठ से नौ मिनट हो चुके हैं। सूप हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इससे ज़्यादा हमें और नहीं पकाना है। सभी फ्लेवर इसमें अच्छी तरह से पक चुके हैं। और घर पर देखिए हम कितनी आसानी से सूप बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए स्पून की हेल्प से मैं आपको दिखाती हूँ। इसी तरह से मार्केट में मिलता है ना सूप, और हम कितने मज़े से पीते हैं। तो आज हम अपने घर पर ही बनाकर इसे तैयार कर रहे हैं। तो इसे हम डाल देंगे अब बाउल में। ये आपको मैं उठाकर दिखाती हूँ। देखिए इसकी थिकनेस देखिए और कितना बढ़िया लग रहा है ये देखिए। और कंसिस्टेंसी देखिए इसकी कितनी बढ़िया आई है। बस इससे ज़्यादा हमें और थिक नहीं चाहिए। गर्मा गर्म सूप तैयार हो चुका है आपके लिए। आप भी इस तरह से अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो अब मैं डाल दूँगी इसमें क्रीम। और क्रीम डालने से इसका फ्लेवर और बढ़ जाएगा। अब अब डाल देंगे इस पर ब्रेड क्रूटॉन्स। इसके बिना तो tomato soup बिल्कुल अधूरा है। इसी के साथ ही टेस्टी लगता है। आपको मैं एक बार फिर चेक कराती हूँ कि किस तरह से बना है हमारा सूप। ये देखिए, creamy tomato soup. Friends, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी है आप मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। और इसी तरह से बड़ी बढ़िया रेसिपीज़ आप मेरे वीडियो पर, चैनल पर देखते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।